प्रिय विद्यार्थियों, एडवांस वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय मुंढाल की ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम आपको आपकी पाठ्य पुस्तक है आर ओ भाग दो की दिन जल्दी जल्दी ढलता है नामक कविता करवाते हैं। तो प्रसंग देखिए, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक है आर ओ भाग दो की दिन जल्दी जल्दी ढलता है नामक कविता में से संकलित हैं। इसके कवि हरिवंश राय बच्चन जी हैं। इस पद में कवि ने समय की महत्ता का वर्णन किया है। <clears throat> देखिए, हो जाए न पथ में रात कहीं, अपने जीवन पथ पर आगे बढ़ते हुए एक पथिक को इस बात का डर रहता है कि कहीं रास्ते में ही उसे रात न हो जाए। पथ माने रास्ते पर, एक जीव पथिक जो है अपने जीवन पथ पर आगे बढ़ता है तो उसे इस बात का डर रहता है कि कहीं रास्ते में ही रात न हो जाए। मंजिल भी तो है दूर नहीं। अब उस पथिक को अपनी मंजिल या अपना अपना लक्ष्य दूर दिखाई नहीं देता है, यानी उसे अपना लक्ष्य, अपनी मंजिल भी उसे नज़दीक दिखाई दे रही है। यह सोच थका दिन का पंथी, ऐसा सोचकर कि ऐसा सोचकर कि कहीं रात न हो जाए, मंजिल भी आपको नज़दीक दिखाई दे रही है, ऐसा सोचकर थका हारा मुसाफिर। <clears throat> पंथी माने पथिक, रास्ते पर चलने वाला पथिक या मुसाफिर, ऐसा सोचकर थका हारा हुआ वह पथिक भी जल्दी जल्दी चलता है, अपनी थकान को भूलकर और जल्दी चलना शुरू कर देता है। दूसरी तरफ दिन भी उतनी ही जल्दी से ढलता जाता है। एक तरफ दिन जल्दी ढलने की ओर अग्रसर हो रहा है तो दूसरी तरफ वह मुसाफिर भी जल्दी जल्दी चलना चलना शुरू कर देता है ताकि रात होने से पहले वह अपने लक्ष्य पर पहुँचे जाए। तो इस पद के माध्यम से कवि ने स्पष्ट किया है <clears throat> कि सारा दिन थकान, सारा दिन चलने के कारण थकान को भूलकर पथिक अपने लक्ष्य पर रात्रि होने से पहले पहुंचना चाहता है। भाषा सहज सरल खड़ी बोली, तत्सम तद्भव शब्दावली, अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग है। प्रसाद गुण शांत रस है, छंद मुक्त रचना है। दूसरे पद में बच्चे प्रत्याशा में होंगे, किसके? चिड़िया के। वर्णन इस पद में चिड़िया का है कि चिड़िया सुबह अपने बच्चों को छोड़कर भ्रमण के लिए निकल जाते हैं, सारा दिन आकाश में भटकते रहते हैं, भ्रमण करते रहते हैं। अंधकार संध्या के समय बच्चों को अपने माता पिता के आने की आस होती है, तो इसका वर्णन कवि ने किया है। बच्चे प्रत्याशा में होंगे।
चिड़िया के बच्चे प्रत्याशा माने इंतज़ार कर रहे होंगे, प्रतीक्षा में होंगे। चिड़िया के बच्चे संध्या के समय या शाम के समय अपने माता पिता के आने की प्रतीक्षा कर रहे होंगे, नीड़ों से झाँक रहे होंगे। नीड़ माने घोंसले, घोंसलों से बाहर की ओर देख रहे होंगे। झांकना माने देखना। वो चिड़िया के बच्चे संध्या के समय, शाम के होने के समय अपने माता पिता के आने की इंतज़ार कर रहे होंगे, अपने घोंसलों से बाहर की ओर देख रहे होंगे। यह ध्यान परों में चिड़िया के भरता कितनी चंचलता। जब चिड़िया के मन में यह विचार आता है, जब चिड़िया का इस ओर ध्यान जाता है कि बच्चे इंतज़ार कर रहे होंगे, घोंसलों से बाहर की ओर देख रहे होंगे, जब चिड़िया के मन में यह विचार आता है तो सारा दिन <clears throat> उड़ान के बावजूद थकान महसूस होती है, लेकिन जब ये विचार आता है तो चिड़िया के परों माने पंखों में कितनी भरता, कितनी चंचलता, कितनी चंचलता भरे जाती है। जब चिड़िया के मन में यह विचार आता है तो उस चिड़िया के पंखों में कितनी चंचलता भर जाती है, यानी अपनी थकान को भूलकर अपने पंखों को और जल्दी जल्दी फड़फड़ाना शुरू कर देती है। जल्दी रात्रि होने से पहले घोंसले पर पहुँच जाना चाहती है। दूसरी तरफ दिन भी जल्दी जल्दी ढलता है। इसका भाव यह है कि इस पद के माध्यम से कवि ने स्पष्ट किया है कि वात्सल्य भाव का वर्णन किया है, क्योंकि माता पिता का अपने बच्चों के प्रति जो प्रेम होता है उसे वात्सल्य प्रेम कहते हैं। तो इस पद में कवि ने वात्सल्य भाव का वर्णन किया है, विशेष आपका वही है। मुझसे मिलने को कौन विकल, कवि कहता है कि यहाँ कवि ने एकाकी अकल एकाकी अकेले व्यक्ति का वर्णन किया है। कवि स्पष्ट करता है मैं अकेला हूँ, मुझसे मिलने के लिए कोई व्याकुल या बेचैन नहीं है। विकल माने व्याकुल या बेचैन नहीं है। मैं हूँ किसके ही चंचल, कवि कहता है मैं किसके लिए चंचल बनूँ, यानी मेरा अपना कोई है नहीं, मुझसे कोई मिलना नहीं चाहता, मुझसे मिलने के लिए कोई व्याकुल या बेचैन नहीं है, इसलिए मैं किसके लिए चंचल बनूं, मेरे मन में किसके प्रति चंचलता उत्पन्न हो। <clears throat> यह प्रश्न यह प्रश्न कर शिथिल करता पद को। जब कवि के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि मेरा कोई अपना नहीं है, मैं एकाकी हूँ, मुझसे कोई मिलने वाला नहीं है, जब कवि के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होता है, शिथिल करता पद को, उसके पैरों को कमज़ोर कर देता है, उसके पद को कमज़ोर कर देता है।
यानी जब कभी उसके व्यक्ति के मन में यह विचार आता है तो उसके पद स्थिल या कमज़ोर हो जाते हैं। भरता उर में विह्वलता और उसके हृदय में व्याकुलता उत्पन्न हो जाती है। विह्वलता माने व्याकुलता, उर माने हृदय में, भरता माने पैदा हो जाती है। जब उसके मन में यह बात आती है, यह प्रश्न उत्पन्न होता है तो उसके पैरों की गति जो है धीमी हो जाती है और उसके मन में व्याकुलता उत्पन्न हो जाती है। दिन जल्दी जल्दी ढलता है <clears throat> और दूसरी तरफ दिन जल्दी जल्दी ढलता चला जाता है, यानी दिन, दिन जो है जल्दी जल्दी अस्त होता हुआ जा रहा है। तो इस पद में कवि ने यह स्पष्ट किया है कि व्यक्ति, जब व्यक्ति एकाकी होता है, उसे कोई मिलने वाला नहीं होता है, तो वह एकाकी होने के कारण बहुत अधिक व्याकुल या दुखी हो जाता है। वह अपने जीवन में, अपने जीवन की गति को रुकी हुई सी मानता है। तो भाव क्या है इस पद का? इस पद के माध्यम से कवि ने स्पष्ट किया है कि एकाकी व्यक्ति में किसी प्रकार की कोई चंचलता नहीं होती है। विशेष आपकी वही है, भाषा शुद्ध साहित्य खड़ी बोली, प्रसाद गुण शांत रस, इसके अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, छंद मुक्त रचना है और दुखी व्यक्ति के हृदय की व्याकुलता या पीड़ा का वर्णन किया है। आशा आपको ये पद अच्छी तरह समझ में आया होगा। धन्यवाद।